नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा डोनाल्ड ट्रंप के दौरान 2018 में iran के ऊपर सैंक्शंस लगा दिया गया था, जिसके तहत कोई बाकी देश जो है वो iran के साथ ट्रेड नहीं कर सकता था। ऑल्दो यहाँ पर चाइना वगैरह ट्रेड कर रहे थे, ऑब्वियसली बात है यूएस और चाइना का एक अलग रिलेशन है, लेकिन यहाँ पर अब क्या देखने को मिला है, जो डेटा सामने आए हैं कि सैंक्शंस लगाने के बावजूद जो iran है वो काफी अच्छे से अपना जो पेट्रोकेमिकल का बिजनेस है, जो फ्यूल का बिजनेस है, वो बहुत अच्छा बूम कर रहा है। यहां पर आप देख सकते हो Iran petrochemical fuel sales boom as sanctions hit crude export. तो ध्यान रखिएगा, सैंक्शंस की वजह से जो बड़ा इंपैक्ट आया है वो क्रूड oil के ऊपर आया है, जो रॉ रॉ oil होता है ना, जो जमीन से निकलता है, उसके ऊपर आया है, लेकिन उससे बनने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत ज्यादा बूम किया है। और ये एक साफ तौर पर दिखाता है कि जो सैंक्शंस लगाए जाते हैं उसका कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा। ठीक है, तो उसको ओवरऑल पर्सपेक्टिव से समझने की कोशिश करेंगे, काफी कुछ जानने को है इस वीडियो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर study I Q dot com पर जा सकते हैं। जितने भी कोर्सेज हैं काफी कम दाम पर आप उसको अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यूएस के द्वारा जो स्ट्रिंजेंट सैंक्शंस लगाए गए थे उसके बावजूद जो iran का फ्यूल बिजनेस हो गया। अब देखिए, जब मैं फ्यूल की बात कर रहा हूं तो जैसे पेट्रोल हो गया, पेट्रोल को ध्यान रखिएगा ज्यादातर वेस्टर्न कंट्रीज में गैसोलीन कहते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। गैसोलीन और पेट्रोल एक ही है, इसके अलावा डीजल है, जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनते हैं। इसके अलावा पेट्रोकेमिकल, पेट्रोकेमिकल का मतलब हुआ कि वही जो नेचुरल गैस या फिर क्रूड oil से जो अलग-अलग प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, उससे उसकी हम बात कर रहे हैं। तो ये जितने भी एक्सपोर्ट्स किया जाता है, iran ने उसकी संख्या बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ा दी है। मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में, लेकिन यहां पर यह भी बताया जा रहा है कि अगर यूएस सैंक्शंस हटाता है तो ये और भी ज्यादा एक्सपेंड किया जा सकता है। अगर मैं सैंक्शंस की बात करूं तो आपको याद होगा 2018 में यूनाइटेड स्टेट्स ने जो न्यूक्लियर प्रोग्राम चलाया जा रहा था, अ, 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 iran के द्वारा, उसको देखते हुए यहां पर सैंक्शंस लगाए। वैसे अगर आप इसका थोड़ा बैकग्राउंड देखोगे तो ओबामा के समय यहां पर एक एग्रीमेंट किया गया था और इस एग्रीमेंट को P five plus six J C P O A आपको याद होगा, joint comprehensive plan of action बोला गया था इसको, ठीक है। तो जहां पर जो परमानेंट 5 देश हैं यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के, और जो एक मेंबर और है यहां पर P plus P five plus one जिसको बोला जाता है, वन मतलब जर्मनी, तो ये 6 देश के द्वारा मिलकर iran के साथ जेसीपोआ किया गया था, जिसके तहत iran ने वादा किया था कि वो अपना जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है वो नहीं चलाएगा और इसके तहत जो यूएस और बाकी देश हैं वो सैंक्शंस हटा देंगे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप आए और उन्होंने वापस से सैंक्शंस लगा दिया। कहीं ना कहीं इसका रिलेशन इसराइल के साथ भी बताया जा रहा था कि इसराइल ने कुछ बोला होगा यूएस को, इसराइल खुश नहीं था इससे। तो फाइनली यहां पर यह देखने को मिला कि iran का जो सबसे मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू था उस समय अगर आप देखिए तो वही क्रूड oil था आपका। तो क्रूड oil के माध्यम से बहुत सारा रेवेन्यू आता था, लेकिन सैंक्शंस लगने के बाद वो नहीं बेच पा रहा था। इसकी वजह से अब क्या हुआ कि क्रूड oil का बिजनेस तो रुक गया, जाहिर सी बात है सैंक्शन की वजह से, लेकिन जो मैंने आपको बताया फ्यूल और पेट्रोकेमिकल का बिजनेस वो और ज्यादा फ्लरिश कर गया बड़ी मात्रा में। मैं आपको वैल्यू वगैरह भी आगे बताऊंगा, लेकिन होता क्या है ना, यहां पर बताया जा रहा था कि जो क्रूड oil है उसको काफी इजीली आइडेंटिफाई किया जा सकता है। अगर क्रूड oil, जैसे आपने देखा होगा जो अमेरिका हो गया, वहां पर जो शेल गैस वगैरह आप सुनते होंगे, तो वहां का जो oil वगैरह होता है उसका उसका अलग कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलता है, ठीक है। वैसे ही आपका ब्रेंट क्रूड आपने सुना होगा, उसका एक अलग कैरेक्टरिस्टिक होता है। सेम उसी प्रकार से iran जो क्रूड oil निकालता है उसका एक अलग ही कैरेक्टरिस्टिक होता है। तो अगर iran यहां पर सेल करता क्रूड oil का तो वो काफी इजीली आइडेंटिफाई हो जाता, और इनफैक्ट जो बड़े बड़े oil टैंकर्स होते हैं वो भी सैटेलाइट के माध्यम से यूएस ट्रैक कर लेता, तो यूएस को पता चल जाता। तो क्रूड oil तो वो नहीं कर सकता था, लेकिन यहां पर ये जो पर्टिकुलर बिजनेस है वो इंटरमीडिएरीज के माध्यम से दूसरे दूसरे माध्यम से वो फ्लरिश हुआ। अब मैं आपको कुछ यहां पर इंपॉर्टेंट डेटा बताता हूं। 2020 में आप देखोगे जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गए, मैंने आपको बताया पेट्रोकेमिकल्स हो गया, वो कितना बढ़ गया, 20 बिलियन डॉलर का उन्होंने एक्सपोर्ट किया था, which is twice the value of crude. जो क्रूड एक्सपोर्ट करते थे उसका दुगुना यहां पर एक्सपोर्ट जो है वो पेट्रोकेमिकल और पेट्रोलियम में होने लगा। मतलब मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू अब आपका ये हो गया rather than crude oil. In fact यहां पर आप देख सकते हो कि जो मेंबर हैं iran के oil गैस पेट्रोकेमिकल जो एक्सपोर्टर्स होता है तेहरान के, उनकी जो मेंबर है उनका यही कहना था कि विश्व तो बहुत बड़ा है, यहाँ पर आप सैंक्शंस लगाओगे तो ऐसा मत सोचना सैंक्शंस लगाने से कि हमें कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट आ जाएगा, हम कोई ना कोई दूसरा रास्ता निकालकर यहाँ पर करने लगेंगे अपना सेल जो है। और इनफैक्ट यहाँ पर आपको पता होगा जो iran है उसकी लोकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विश्व का जो मेजर शिपिंग लाइन्स है वो भी आपको iran के आसपास देखने को मिलेगा, स्पेशली जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज हो गया, ठीक है, वहां से जितने भी शिपिंग वगैरह हैं वो निकलते हैं। तो कहीं ना कहीं उन सभी के माध्यम से जो iran को है वो ज्योग्राफिकल एडवांटेज भी मिलता है, जिसकी वजह से उसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो अट्रैक्टिव बन जाते हैं। क्योंकि अगर भारत को मंगाना है, अगर भारत साउथ अमेरिका से यहाँ से अगर वेनेजुएला यूएस से अगर वो मंगाएगा तो महंगा पड़ता है यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन चार्ज वगैरह, लेकिन वही अगर आप सोचो यहाँ से मंगाएगा iran से तो बहुत सस्ता पड़ जाएगा। तो लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है किसी भी प्रोडक्ट के लिए। इसके अलावा iran को एक और अपॉर्चुनिटी ये दिखी कि अगर वो रिफाइन करना स्टार्ट हो जाएगा, देखो एक तो ये ऑप्शन है कि आपने क्रूड oil जमीन से निकाला और उसको तुरंत जो है बेच दिया दूसरे मार्केट में, लेकिन एक और ऑप्शन है कि क्रूड oil को आप क्या कर रहे हो कि इसको अपने ही देश में, iran अपने ही देश में रिफाइन, जैसे रिफाइनरी रत्नागिरी रिफाइनरी आप भारत के अंदर सुन रहे होगे, जामनगर रिफाइनरी हो गया, तो वो क्या होता है oil, क्रूड oil को रिफाइन किया जाता है, अलग अलग प्रोडक्ट्स निकाले जाते हैं, पेट्रोल डीजल और अलग अलग चीजें। तो यहां पर iran ने यह चाल चली कि कई सारे रिफाइनरी सेटअप कर दिए, जिसकी वजह से क्रूड क्रूड तो को वो तो बेच नहीं सकता था बड़ी मात्रा में, लेकिन वो जो रिफाइनरी के माध्यम से जो प्रोडक्ट्स हैं पेट्रोकेमिकल और बाकी चीजें वो यहां पर सेल करना स्टार्ट कर दिया था। एडिशनली ये भी बताया गया कि जो उसके आसपास के नेबर्स हैं ट्रक के माध्यम से छोटे छोटे जो बिजनेस होते हैं ना वो भी करने लगा, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इराक, ये सब छोटे छोटे बिजनेस उसने स्टार्ट कर दिया। और फाइनली यहां पर iran यही कह रहा है कि देखिए हम जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसको वापस से स्टार्ट कर दिए हैं। इनफैक्ट जो इंटरनेशनल एटॉमिक Energy एजेंसी है उन्होंने भी ये कहा है कि जो iran है वो अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम स्टार्ट कर दिया है। iran अभी के लिए ये कह रहा है कि हम अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम तभी बंद करेंगे जब यूएस हमारे ऊपर से सैंक्शंस हटाएगा। अब मैं आपको थोड़ा सा और रेवेन्यू के सोर्सेस के बारे में थोड़ा बताता हूं iran, iran के बारे में। आपको याद होगा जब कोविड पैंडेमिक के दौरान यहां पर विश्व भर में जो रिफाइनरी जो, जो, जो प्रोडक्ट्स वगैरह हैं वो आपका कम हो गया था, बेचा नहीं जा रहा था, लेकिन iran ने जो अपना गैसोलीन का एक्सपोर्ट है, गैसोलीन मैंने आपको पहले बताया पेट्रोल को बोला जाता है, तो ये इसकी संख्या आप देखो 600% बढ़ गई। करीब 8 मिलियन टन्स जो है यहां पर आप कह सकते हो one lakh eighty thousand barrels per day वो एक्सपोर्ट करने लग गए 2020 में। 2018 में यहां पर पहले क्या होता था, iran के पास रिफाइनरी वगैरह उतना नहीं था, तो वो गैसोलीन पेट्रोल को इंपोर्ट कराता था, मतलब क्रूड भेजता था और फिर अपने ही देश में पेट्रोल को वापस मंगाता था क्योंकि रिफाइनरी नहीं था। लेकिन अब क्या बन गया है, वो, वो पेट्रोल का एक्सपोर्टर बन गया है। और यहां पर आप देख सकते हो 2020 में उसका जो रेवेन्यू था पेट्रोल बेचने से वो करीब 3 बिलियन डॉलर के आसपास था। तो ये आपको काफी बड़ा चेंज देखने को मिलेगा। इनफैक्ट प्रेजेंट में अगर आप देखोगे तो जो iran है वो करीब 2 मिलियन से लेकर 2.5 मिलियन बैरल्स पर डे इतना प्रोड्यूस करता है। अब देखिए इसमें से 2 मिलियन बैरल्स पर डे वो अपना डोमेस्टिक रिफाइनरी में ही खर्च कर लेता है और बाकी का करीब बचा पचास हजार, अ, अ, बैरल्स पर डे के आसपास, मतलब पांच लाख, सॉरी पचास हजार कह रहा हूं, 5 लाख बैरल्स पर डे के आसपास वो एक्सपोर्ट कर देता है। तो थोड़ी मात्रा वो एक्सपोर्ट करता है क्रूड oil, अब वो भी बेच देता है एक्चुअली, क्योंकि कई सारे देश उसको खरीदने के लिए रेडी हैं, भले ही यूएस ने सैंक्शंस लगाया ही क्यों ना हो। और अब, अब iran ये कह रहा है कि अगर यहां पर यूएस सैंक्शंस हटाता है तो हम तुरंत 2-3 महीने के अंदर ही जो अपना प्रोडक्शन है वो और 2 मिलियन बैरल्स पर डे बढ़ा देंगे, मतलब 2.5 मिलियन बैरल्स पर डे से वो, अ, 4.5 या फिर 5 मिलियन बैरल्स पर डे भी कर सकते हैं। इनफैक्ट 2018 तक अगर आप देखो तो वो लोग 2.8 मिलियन बैरल्स पर डे एक्सपोर्ट करते थे, इतनी बड़ी संख्या एक्सपोर्ट करते थे। आज के डेट में तो एक्सपोर्ट नहीं है, जस्ट 0.5 बैरल्स पर डे ही आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट यहां पर यह भी बताया जाता था कि पहले जो पेट्रोल वगैरह है वो आपका अफगानिस्तान, पाकिस्तान और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स वगैरह हो गया, तो यह, ये ट्रक वगैरह के माध्यम से यहां पर अफगानिस्तान पाकिस्तान में वो भेजा करते थे। अभी क्या हुआ है आपको पता होगा, अफगानिस्तान में, अ, चेंज हुआ है, तालिबान आ गया है। तो यहां पर यह खबर आई है कि तालिबान ने रिक्वेस्ट किया iran से कि आप हमें यहां पर जो फ्यूल है वो एक्सपोर्ट कर दो। तो अब iran जो है वो बेफिक्र होकर अफगानिस्तान में अपना जो सेल है वो कर रहा है। तो ये भी आपको थोड़ा सा समझना है कि ये भी फर्क पड़ सकता है। इनफैक्ट यहां पर ये भी खबर आई थी कि इराक और अफ्रीकन कंट्रीज में भी बहुत सारे बायर्स हैं जो कि iran, iran का जो प्रोडक्ट्स हैं वो खरीद रहे हैं। और मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, जो iran है वो बायर्स को अट्रैक्ट कर लेता है अपनी तरफ से। कैसे? पहले क्या होता था, इनफैक्ट अभी भी वो iran क्या कई सारा कॉम्पिटिटिव प्राइस ऑफर करता है। वो कहता है कि अगर आप हमसे oil खरीदोगे तो यहाँ पर जो शिपिंग कॉस्ट है, इंश्योरेंस कॉस्ट है, इनफैक्ट थोड़े बहुत जो फीस वगैरह लगते हैं बैंकिंग ट्रांजैक्शन, वो सब हम आपका माफ कर देंगे, तो थोड़ा सस्ता पड़ जाता है ना। और इसके अलावा यहाँ पर जो, जो देश यूएस सैंक्शंस को इंप्लीमेंट भी करना चाहते हैं वो भी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनको साफ दिखता है कि जो iran है वो यहाँ पर, अ, सस्ते में प्रोवाइड कर रहा है। मैं आपको भारत का एग्जाम्पल अब बताता हूं। भारत अगर आप देखोगे तो बड़ी मात्रा में यूरिया जो है वो आपका इंपोर्ट कराता था iran से जो है, जो कि सैंक्शंस लगने के बाद बैन हो गया। अभी ये खबर आई है यहां पर कि भारत भी iran के कई सारे प्रोडक्ट्स को इंटरमीडियरीज के माध्यम से मंगा रहा है। मतलब हो सकता है कि iran का जो प्रोडक्ट है वो किसी दूसरे देश में जाता होगा, फिर वहां से भारत आ जाता होगा, तो इस तरह से भी भारत मंगा रहा होगा। अब इसको ऑफिशियल खबर नहीं है, यहाँ पर पूछने की कोशिश की गई भारत के काउंटर पार्ट से, तो वो जवाब वगैरह अभी नहीं आया। लेकिन हाँ, खुले तौर पर अगर आप देखोगे जो चाइनीज फर्म्स हैं वो बड़ी मात्रा में, चाहे एलपीजी हो गया iran का, मेथनॉल, बहुत सारे प्रोडक्ट्स को वो मंगाते रहते हैं, उनको फिक्र नहीं है कि यूएस क्या बोल रहा है क्या नहीं बोल रहा है। लेकिन हाँ, iran का यही कहना है कि अगर सैंक्शंस हटता है तो हम चाहते हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो सिर्फ चाइना ना जाए, बाकी भी देश सस्ते दाम पर हमसे ले सकें। देखते हैं क्या होता है। बट ये वीडियो बेसिकली आपको ये दिखाता है कि किस तरह से क्या सैंक्शंस एक सोल्यूशन होता है। आप किसी देश पर सैंक्शन लगा देते हो, क्या उससे वो डर जाएगा वो देश? यहां पर तो देखने को नहीं मिल रहा है। तो यही एक मेरा मेन मकसद था आपको बताने का कि जो सैंक्शंस लगाए उसके बावजूद भी iran जो है वो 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 उसका जो बिजनेस है वो काफी अच्छे से फ्लरिश कर रहा है। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर, क्या बता सकते हो विच ऑफ द फॉलोइंग, इन चार में से which has the maximum hydrogen carbon ratio, weight के हिसाब से किसका रेशियो सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलता है? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, आप सिंपली हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और जो भी कोर्सेज हैं स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, यूपीएससी, सभी कुछ आपको यहाँ पर अवेलेबल करा दिया जाता है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.